भी कि भाई दक्षिण अगर हम हरियाणा की बात करें तो 28 में से तकरीबन 21 सीटें बीजेपी यहाँ पर जीती हुई नजर आती है। अहिरवाल बेल्ट की बात करें तो 11 में से 10 सीटें बीजेपी कब्जे में आती हैं। इन सब समीकरणों को देखते हुए यही बात कहते हैं कि भाई अब जो सीएम है वो दक्षिण वो तब मुख्यमंत्री बनेंगे जब हम उन्हें मुख्यमंत्री बनने देंगे। और देखिए जब बीजेपी के पक्ष में एक माहौल बना है तो ये वीडियो भी खूब सोशल मीडिया पर वायरल।
हो सकता है कि rao inderjit singh और anil vij यहाँ पर बागी सुर अपना लें और यहाँ पर समर्थन वापस ले लें और ऐसे में कहीं ना कहीं सरकार बनते बनते बिगड़ती हुई नजर आ सकती।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। Haryana में 10 साल राज करने के बाद भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर से सत्ता में आ चुकी है, लेकिन इस बार भारतीय जनता पार्टी सत्ता में आने के बावजूद भी फंस चुकी है। 2014 में जो तस्वीरें थी वही तस्वीरें 2024 में भी दोहराती हुई नजर आ रही हैं कि आखिरकार हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी आ तो गई है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के तहत मुख्यमंत्री चेहरा कौन होगा, मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कौन बैठेगा, कौन होगा जो हरियाणा को चलाएगा, भारतीय जनता पार्टी अभी तक फैसला नहीं कर पाई है। गृह मंत्री अमित शाह पंचकुला में चुनाव से पहले एक बड़ा फैसला लेते हैं कि nayab singh saini के चेहरे पर हरियाणा में विधानसभा का चुनाव लड़ा जाएगा। nayab singh saini के चेहरे पर चुनाव लड़ा गया, भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीती, लेकिन चुनाव जीतने के बाद भारतीय जनता पार्टी के ही कई दिग्गज चेहरे सामने आए जिन्होंने दावा ठोका कि भारतीय जनता पार्टी अपने बलबूते पर नहीं बल्कि इन दिग्गज चेहरों के बलबूते पर चुनाव जीती है और इस वजह से अब भारतीय जनता पार्टी के तहत ही कई दिग्गज चेहरे अब मांग कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हें सौंपी जाए। इसमें से एक नजर आते हैं सातवीं बार अंबाला कैंट को जीतने वाले anil vij और दूसरी तरफ है गुरुग्राम से सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री rao inderjit singh. anil vij का बयान आता है कि आलाकमान चाहेंगे तो मुख्यमंत्री हम बन जाएंगे, लेकिन उसके बाद anil vij खामोश हो जाते हैं। लेकिन rao inderjeet लगातार अपने बयानों के जरिए भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं। एक तरफ rao inderjit singh का ये कहना कि जब दक्षिण हरियाणा की वजह से भारतीय जनता पार्टी अधिकतम सीटें जीतती हुई नजर आई है तो अहिरवाल बेल्ट का, दक्षिण हरियाणा का भारतीय जनता पार्टी को ख्याल रखना पड़ेगा और यहीं से ही मुख्यमंत्री चेहरा चुनना पड़ेगा। जहां rao inderjit singh ने ये बयान दिया, उसके बाद एक और बयान rao inderjeet का सामने आता है जो भारतीय जनता पार्टी के दिग्गज नेताओं पर प्रहार कर रहा है, उन चेहरों को कहीं ना कहीं शिकंजे में ले रहा है जो हरियाणा के मुख्यमंत्री कुर्सी पर भी काबिज रह चुके हैं।
rao inderjeet singh सीधे तौर पर हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पर हमला साधते हुए नजर आते हैं। इस आधार पर यह कहा जा रहा है कि क्या rao inderjeet singh बागी तेवर आजमा रहे हैं? क्या rao inderjeet singh का एक वक्त पर यह कहना कि मेरे पास इतने विधायक हैं कि मैं भारतीय जनता पार्टी से अलग भी हो सकता हूं और भारतीय जनता पार्टी का खेल भी बिगाड़ सकता हूं, क्या वो समय आ चुका है? rao inderjeet के जरिए क्या हरियाणा में सत्ता में सरकारें बदल सकती हैं? इससे जुड़े हुए कई और तमाम सवाल यहां पर बनते हैं। न्यूज रूम में मौजूद हैं, सभी सवालों के जवाब खंगालने की कोशिश करेंगे। अमन सर मेरे साथ मौजूद है, जानने की कोशिश करेंगे कि rao inderjeet singh के लगातार आ रहे बयानों का क्या अर्थ निकलता है और क्या भारतीय जनता पार्टी कोई संज्ञान लेती हुई नजर आएगी। आ, अमन सर, rao inderjeet के बयान पर हमने बीते दिनों चर्चा की थी जब वो ये कहते हैं कि अहिरवाल से ही कोई सीएम चेहरा होना चाहिए। अब मनोहर लाल खट्टर को लेकर rao inderjeet तंज कसते हुए नजर आते हैं कि 40 साल की राजनीति का अंत करना चाहते हैं। मनोहर लाल खट्टर ने पूरी कोशिश की थी कि दक्षिण हरियाणा में नए चेहरों को लेकर आए, तोड़ने की कोशिश की थी, लेकिन हम टूटे नहीं। 2014 से लेकर 2024 में आज भी ये दबदबा है कि मेरे समर्थक चुनाव जीतते हुए नजर आए। सीधे तौर पर मनोहर लाल खट्टर पर हमला साधा है। क्या भारतीय जनता पार्टी को चुनौती है कि मैं बगावत कर सकता हूं?
देखिए, rao inderjeet के बारे में लगातार शुरुआत से ही ये बात देखी जा रही है और सुनी भी जा रही है कि वो सीएम बनने को लेकर काफ़ी उत्सुक हैं। अगर हम rao inderjeet की बात करें तो जिस तरह का बयान उनका अब निकल कर सामने आता है और जाहिर बात है कि वो ये बताते हुए कि भाई दक्षिण, अगर हम हरियाणा की बात करें तो 28 में से तकरीबन 21 सीटें बीजेपी यहाँ पर जीती हुई नजर आती है। अहिरवाल बेल्ट की बात करें तो 11 में से 10 सीटें बीजेपी कब्जे में आती हैं। इन सब समीकरणों को देखते हुए यही बात कहते हैं कि भाई अब जो सीएम है वो दक्षिण हरियाणा से बनना चाहिए या फिर जो अहिरवाल बेल्ट है उससे कोई सीएम बनना चाहिए। इससे पहले भी एक वीडियो उनका निकल कर सामने आया था जब ठीक चुनाव के बीच में ये बात हो रही थी कि भाई bhupinder singh hooda नए मुख्यमंत्री बनने वाले हैं, नए मुख्यमंत्री बनने वाले हरियाणा के। उस समय उन्होंने कहा था कि भाई वो तब मुख्यमंत्री बनेंगे जब हम उन्हें मुख्यमंत्री बनने देंगे। और देखिए, जब बीजेपी के पक्ष में एक माहौल बना है तो ये वीडियो भी खूब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है कि rao inderjeet की जो मेहनत है वो बीजेपी के लिए काम है। क्योंकि अगर हम सिर्फ अहिरवाल बेल्ट की ही बात करें तो तकरीबन 10 सीटें अगर बीजेपी के हिस्से में आई हैं तो ये मानकर चलिए कि बीजेपी को सरकार बनाने में इन 10 सीटों का बहुत अहम योगदान है। क्योंकि बीजेपी के हिस्से में ये 10 सीटें आई हैं वो सरकार में है, कांग्रेस पार्टी के हिस्से में नहीं आई तो विपक्ष में आने को मजबूर है। तो ये जो पूरे के पूरा गणित rao inderjeet बिठाते हुए नजर आ रहे हैं, उनका कहने का मतलब यही है कि भाई जिस तरह से यादव हमेशा आपको वोट दे रहे हैं, जिस तरह से अहिर कह सकते हैं आपको वोट दे रहे हैं, तो उनको भी सीएम बनने का मौका आपको देना चाहिए। और जाहिर बात है कि rao inderjeet से बड़ा कोई नेता इस समय कह सकते हैं कोई है नज़र नहीं आता अगर हम अहिरवाल बेल्ट की बात करें। और यहाँ पर rao inderjeet के भी अगर इतिहास पर नज़र डालें तो 2013 में वो कांग्रेस पार्टी छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए थे। उसके बाद लगातार उन्होंने बीजेपी को मजबूत किया है, ताकतवर बनाया है। उनकी बेटी भी आठ इस बार चुनाव जीती है।
जो कह सकते हैं कि अटेली से। तो ऐसे में कई समीकरण बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं कि rao inderjeet जो बात कह रहे हैं कि भाई जो मुख्यमंत्री होना चाहिए वो अहिरवाल बेल्ट से होना चाहिए, दक्षिण हरियाणा से होना चाहिए। और इस बात को लेकर देखिए आप आला कमान भी कहीं ना कहीं सोच विचारने पर मजबूर हुआ है, क्योंकि nayab singh saini का जिक्र पहले ही हो चुका था कि, कि भाई वो सीएम बनेंगे, लेकिन अभी भी कोई बड़ा बीजेपी के नेता ठोस तौर पे अभी तक कह नहीं पाया है कि हमारे नए मुख्यमंत्री nayab singh saini. अभी भी खबर आ रही है कि तीन चार दिन के बाद इसको लेकर अनाउंसमेंट होगा। तो आप ये मानकर चलिए कि सीएम पद को लेकर कहीं ना कहीं आपस का जो खेल है, जो माहौल है, वो यहाँ पर बिगड़ता हुआ नजर आ सकता है। खुद anil vij का भी जैसे हम जिक्र कर ही रहे हैं कि वो लगातार उत्सुक है कि उनको सीएम बनाया जाना चाहिए। nayab singh saini तो मौजूदा सीएम थे ही। तो ऐसे में कई चीज़ें हैं जो बीजेपी के लिए इस समय मुश्किलों में कह सकते हैं फंसाती हुई नजर आ रही हैं।
सर, यहाँ पर सवाल nayab singh saini से जुड़ा हुआ सामने आता है। अक्सर ये देखा जाता है कि प्रधानमंत्री से जिसकी भी मुलाकात हो जाती है वो तय मान लिया जाता है, चाहे उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ मुलाकात करते हुए नजर आए हों, विधानसभा चुनाव के बाद दो बार मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज हुए हैं। ठीक इसी तरीके से देखा जाए तो nayab singh saini बीते दिनों प्रधानमंत्री से मुलाकात करते हुए नजर आए, तो क्या ये मुलाकात इस आधार पर हम मान लें कि nayab singh saini ही मुख्यमंत्री हो सकते हैं?
देखिए, मुलाकात तो जाहिर बात है कि इस आधार पे भी हुई है कि उनकी अगुवाई में बीजेपी ने हरियाणा में चुनाव लड़ा है और जाहिर बात है कि जीते हैं। खुद nayab singh saini ने भी ये बात कही है कि भाई शिष्टाचार मुलाकात थी, मैं गया, मैंने उनको बधाई दी और बड़ा अच्छा माहौल बना। लेकिन सीएम पद की जहाँ तक बात है तो वो वो भी ये कहते हुए नजर आए कि पार्टी का जो आला कमान है वो इस बात को तय करेगा, जो बड़े और दिग्गज नेता हैं, कमेटी के जो नेता हैं, वो तय करेंगे भाई कौन नाम होने वाला है। तो आप ये मानकर चलिए कि nayab singh saini को भी पता है कि हो सकता है उनके नाम पर मोहर ना लगे, क्योंकि अगर हम उनके कार्यकाल को देखें तो चार पाँच महीने का कार्यकाल था, ऐसा नहीं कि उन्होंने दो तीन साल कह सकते हैं मुख्यमंत्री के पद पर काम किया हो। तो ये उनको भी पता है कि बीजेपी यहाँ पर कोई आ, कह सकते हैं किसी दिग्गज के नाम पर मोहर लगा सकती है, चूंकि rao inderjeet और anil vij दोनों बड़े नेता हैं, तो जाहिर बात है कि यहाँ पर आपस का जो तालमेल है आ, कह सकते हैं कि बीजेपी का वो उतना बेहतर नजर नहीं आया और बारंबार सीएम पद को लेकर बयानबाजी भी होती रही। हो सकता है बीजेपी अब बंद कमरे में बैठकर इन तीन चार दिग्गज जो नेता हैं इनसे मुलाकात करें, उसके बाद किसी एक नाम पर आ, कह सकते हैं मोहर लगती हुई नजर आए। लेकिन nayab singh saini, जैसा आपने खुद भी कहा कि जो पीएम मोदी के साथ उनकी मुलाकात होती है और जाहिर बात है कि अगर आप कह सकते हैं पार्टी के सबसे बड़े नेता से मिलते हैं तो आपके नाम पर मोहर लगने के चांस है वो बढ़ते हुए दिखाई पड़ते हैं। लेकिन जिस तरह से कुछ बड़े नेता, चाहे rao inderjeet हो या anil vij हो, ये लगातार बात कर रहे हैं सीएम पद को लेकर, हो सकता है बीजेपी कोई बीच का रास्ता निकालते हुए नजर आए।
rao inderjit singh रेवाड़ी पहुंचते हैं और रेवाड़ी में अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए नजर आते हैं। उस दौरान उनका कहना होता है कि दक्षिण हरियाणा में उन्हें कम से कम आठ सीटें मिली और उनके समर्थक ये सीटें जीतते हुए नजर आए, लेकिन नांगल चौधरी एक विधानसभा सीट ये उनके खाते से कहीं ना कहीं खिसक जाती है। अफसोस नहीं होता, सात सीटों पर जीतना एक बम्पर जीत के रूप में माना जाता है और हरियाणा की वजह से दक्षिण हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी जितनी सीटों को यहाँ पर जीतती हुई नजर आई है, जहाँ देखा जाता है कि 17 से 20 सीटों पर जीत दर्ज करना ये दर्शाता है कि अगर ये सीटें ना निकली होती तो भारतीय जनता पार्टी आज बहुमत के साथ मौजूद ना होती। लेकिन रेवाड़ी में उनके कार्यकर्ताओं द्वारा एक नारा लगाया गया कि मुख्यमंत्री तो राव इंद्रजीत सिंह ही होने चाहिए। मुख्यमंत्री की बात की गई, हमारे कई दर्शक भी अपने कमेंट के जरिए ये दर्शाते हुए नजर आए कि राव इंद्रजीत सिंह को ही मुख्यमंत्री होना चाहिए। लेकिन इन आवाज़ों के बीच में से एक आवाज़ भी आई कि उप मुख्यमंत्री भी बन सकते हैं राव इंद्रजीत सिंह, यानी कि कद बड़ा है राव इंद्रजीत सिंह का, लेकिन भारतीय जनता पार्टी क्या जिम्मेदारी सौंपेगी ये बड़ा सवाल अभी भी बना हुआ है। मनीष मेरे साथ मौजूद है। मनीष, क्या लगता है आपको, राव इंद्रजीत जो लगातार भारतीय जनता पार्टी पर दबाव बना रहे हैं, क्या भारतीय जनता पार्टी उनके आगे झुकती हुई नजर आएगी या फिर यहाँ पर भी चर्चाएं चल रही हैं कि हरियाणा में भी दो उप मुख्यमंत्री हो सकते हैं तो राव इंद्रजीत सिंह को मुख्यमंत्री ना बनाकर उप मुख्यमंत्री का पद दे दिया जाए?
जी बिल्कुल नाज़मीन, यहाँ पर देखा जाए तो जब से यहाँ पर चुनावी परिणाम हरियाणा के घोषित हुए हैं, कहीं ना कहीं anil vij और rao inderjeet singh दोनों ही इस बात का दबाव सरकार पर बनाते हुए नजर आ रहे हैं, या यूँ कहें कि भारतीय जनता पार्टी पर बनाते हुए नजर आ रहे हैं कि उनको मुख्यमंत्री पद का जो जिम्मेदारी है वो सौंपी जाए। लेकिन अब ऐसे में कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि मुख्यमंत्री तो किसी एक को ही बनाया जा सकता है, उप मुख्यमंत्री के तौर पर यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी दोनों को देख सकती है। लेकिन nayab singh saini के चेहरे पर जिस तरह से मोहर यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगा चुके हैं, आपने भी कहा, और पार्टी में शुरुआती दौर से ये बातें उठकर आ रही थी कि महारा जब हरियाणा का चुनाव यहाँ पर शुरू होता है तो उससे पहले भी कहीं ना कहीं पार्टी ये चर्चा करती हुई नजर आई थी कि अगले सीएम nayab singh saini ही होंगे। लेकिन उसके बाद anil vij ने जब से मोर्चा खोलना शुरू करा है तो पार्टी के अंदर कहीं ना कहीं अंतर्कलह का माहौल देखा गया और anil vij के बाद अब rao inderjeet singh भी कहीं ना कहीं पार्टी के खिलाफ मोर्चा संभालते हुए नजर आए, मोर्चा खोलते हुए नजर आए। तो कहीं ना कहीं अब ये कहा जा सकता है कि हरियाणा में सरकार तो बेशक भारतीय जनता पार्टी की बन गई है, लेकिन सीएम चेहरे को लेकर खींचतान जारी है। और ऐसे में अगर इस तरह से यहाँ पर चलता रहा तो बेशक यहाँ पर हो सकता है कि rao inderjeet singh और anil vij यहाँ पर बागी सुर अपना लें और यहाँ पर समर्थन वापस ले लें, और ऐसे में कहीं ना कहीं सरकार बनते बनते बिगड़ती हुई नजर आ सकती है। और अगर यहाँ पर गलती से भी कांग्रेस का समर्थन दोनों में से कोई भी नेता यहाँ पर कर देते हैं तो बेशक यहाँ पर कांग्रेस की जो जीत है वो यहाँ पर जो यहाँ पर शुरुआती दौर में देखी गई थी जब मतगणना हो रही थी तो जीत दिख रही थी जो कांग्रेस की, वो कहीं ना कहीं एक बार फिर से सिद्ध साबित हो सकती है। और ऐसे में अगर इस तरीके की कोई चीज़ होती है तो बेशक कहीं ना कहीं हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा झटका लगता हुआ नजर आ सकता है। और ऐसे में पार्टी आलाकमान जिस तरह से ये दावे करते हुए नजर आ रहे थे कि अब की बार हैट्रिक लगेगी, तीसरी बार सरकार आएगी, सरकार तो बेशक आ गई है, सरकार तो बन गई है, लेकिन कहीं ना कहीं rao inderjeet singh जिस तरह से बागी सुर अपना रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर उप मुख्यमंत्री पद के जो जिम्मेदारी है उससे संतुष्ट होते हुए नजर आएंगे। वो जहां तक मैं मानता हूं कि जिस तरह से वो अड़े हुए हैं वो सीएम पद को लेकर ही मानेंगे और अगर उन्हें सीएम पद नहीं मिलता है तो राव इंद्रजीत सिंह और anil vij दोनों ही यहाँ पर बागी हो सकते हैं और उनका बागी होना कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के लिए हरियाणा की राजनीति।
फैसला करेंगे। यार अभी भी समय है और इसी आधार पर rao inderjeet singh दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, anil vij दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, nayab singh saini अपने कदम पीछे खींचते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखना होगा कि आखिरकार हरियाणा का मुख्यमंत्री कौन होगा, कौन बैठेगा मुख्यमंत्री की कुर्सी पर। इस मुद्दे को लेकर आप क्या सोचते हैं कि किसे होना चाहिए मुख्यमंत्री? क्या rao inderjeet singh एक सही चेहरा है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दें। देखते रहे SPN9news। धन्यवाद।